हेलो बच्चों, welcome to JEE पे जीत सीरीज। मैं Akash from LearnoHub, a free learning platform जहां पर आप सीख सकते हैं Physics, Chemistry, Maths, Biology absolutely for free only at LearnoHub.com। बच्चों आज हम JEE सीरीज में permutation and combination chapter continue करने वाले हैं। लास्ट वीडियो में हमने नंबर ऑफ डिविजर्स कैलकुलेट करना सीखा था और बहुत सारे कंसेप्ट सीखे थे, और आज हम ज्योमेट्रिकल प्रॉब्लम्स और वर्ड की रैंक कैसे फाइंड आउट करें ये करना सीखेंगे। और लास्ट में हम जब रैंक सीखेंगे तो उसमें मैं Shortcut Method ही बताऊंगा, जिसको सीखने के बाद आप चुटकियों में रैंक वाले क्वेश्चन सोल्व कर पाएंगे, जहां पर सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है। Are you ready? चलिए शुरू करते हैं। आज का सबसे पहला टॉपिक पढ़ते हैं कि अगर रो में हमारे पास कुछ नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स हैं तो उसमें कंजुगेटिव ऑब्जेक्ट्स का सिलेक्शन कैसे करें और कितने वेज में हो सकता है। इसको हम Geometry प्रॉब्लम्स में भी यूज करेंगे, ठीक है। तो सपोज हमारे पास 5 ऑब्जेक्ट्स हैं like this, A one, A two, A three, A four, A five. तो इसमें से अगर हमें बोला जाए कि 2 कंजुगेटिव ऑब्जेक्ट्स का कितने वेज में सिलेक्शन हो सकता है, तो देखो हम ऐसे भी कर सकते हैं, ए वन ए टू को चूज कर सकते हैं, ठीक है, कंजुगेटिव को करना है तो ए टू ए थ्री का भी हो सकता है, ए थ्री ए फोर का भी हो सकता है और ए फोर ए फाइव का भी। तो नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स को मैं एन से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, तो ये हो गए 5, ठीक है। और आर से मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं कितने कंजुगेटिव ऑब्जेक्ट्स का सिलेक्शन करना था, ठीक है। तो यहां पर देखो हम कितने वेज में कर पाए, 1 2 3 4, ठीक है। इसके अलावा और कोई सिलेक्शन नहीं होगा कंजुगेटिव ऑब्जेक्ट्स का, तो ये आ गया हमारा आंसर 4। इसी तरीके से अगर हमें बोला जाए कि 3 ऑब्जेक्ट्स को हमें कंजुगेटिवली सेलेक्ट करना है, सेम 5 ऑब्जेक्ट्स है अगर हमारे पास, तो यहाँ पर A one A two A three, three objects, A two A three A four और A three A four A five. तो यहाँ पर नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स तो सेम ही है और आर कितने हैं इस बार, 3 कंजुगेटिव ऑब्जेक्ट्स का सिलेक्शन है और कितने वेज में कर पा रहे हैं ये देखो 1 2 3, ठीक है, तो 3 वेज में हम कर पा रहे हैं। तो यहां से आपको दो चीजें देखने की जरूरत है, एक तो ये कि लास्ट का जो सिलेक्शन है ए फोर और ए फाइव है ना, तो यहां पर आप देखो कि जो सिलेक्शन स्टार्ट हो रहा है वो कहां से हो रहा है, ए फोर से हो रहा है, ठीक है। ए फाइव से हम कोई भी सिलेक्शन स्टार्ट नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि उसके आगे कोई भी टर्म नहीं है।
सिंपल सी बात है। तो इसीलिए ए फोर से स्टार्ट हो रहा है सिलेक्शन और हमारे नंबर ऑफ वेज भी कितने आ रहे हैं, फोर, ठीक है, क्योंकि जो ए फोर की पोजीशन है वो कितनी है, first second third fourth, fourth term है। तो जितने भी हम सिलेक्शन कर पा रहे हैं उसमें जो लास्ट सिलेक्शन है वो किस टर्म से स्टार्ट हो रहा है, उसकी क्या पोजीशन है, ठीक है। अगर हम ये पता कर लें तो हम number of ways find out कर लेंगे कि कितने वेज में वो कंसेक्यूटिव ऑब्जेक्ट्स का सिलेक्शन हो सकता है। जैसे यहाँ पर देखो जो लास्ट सिलेक्शन है A three, A four, A five, तो ये ए थ्री से स्टार्ट हो रहा है और इसकी पोजीशन क्या है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, और हमारे नंबर ऑफ वेज भी कितने आ रहे हैं, थ्री। यहाँ से देख लो वन टू थ्री वेज में हम सेलेक्ट कर सकते हैं थ्री कंसेक्यूटिव ऑब्जेक्ट्स। तो इन्हीं बातों को ध्यान रखते हुए हम जनरलाइज करेंगे इसको। एन और आर अगर हमें कभी भी दिया हुआ है कि एन ऑब्जेक्ट्स में से आर कंसेक्यूटिव ऑब्जेक्ट्स का सिलेक्शन करना है तो कैसे हम जनरलाइज करें उसको, ठीक है। तो सपोज हमारे पास एन ऑब्जेक्ट्स हैं similar A one, A two, A three, और हम बढ़ते जा रहे हैं। यहाँ पर सपोज ए आर है, ए आर प्लस वन है। सिमिलरली यहाँ पर है सपोज ए के माइनस वन, ए के, और ऐसे ही हमारे पास लास्ट में है ए एन माइनस वन और ए एन, ठीक है। ये हमारे पास वन से लेकर एन तक ऑब्जेक्ट्स हैं। तो यहाँ पर हमें आर ऑब्जेक्ट्स का सिलेक्शन करना है, तो आर में फिर हम कोई भी वैल्यू पुट करेंगे तो जनरलाइज फॉर्मूले में आंसर आ जाएगा इजीली। तो इसीलिए आर ऑब्जेक्ट्स का सिलेक्शन कैसे होगा, ए वन से ए आर तक हम कर सकते हैं, ये एक सिलेक्शन हो गया है ना, और ए टू से ए आर प्लस वन तक सिलेक्शन कर सकते हैं, ये सेकेंड सिलेक्शन हो गया। इसी तरीके से हम ए थ्री का ए आर प्लस टू के साथ करेंगे, ऐसे बढ़ते जाएंगे तो हमारा ए के माइनस वन के साथ भी कहीं ना कहीं हो ही जाएगा किसी ना किसी के साथ सिलेक्शन, वो हमें मैटर नहीं करता उतना। और ए के माइनस वन से ए एन माइनस वन तक सिलेक्शन सपोज हो रहा है, और लास्ट जो सिलेक्शन है ए के से ए एन तक सिलेक्शन हो रहा है, ठीक है। तो हमें लास्ट सिलेक्शन पे फोकस करना है और उसमें भी इस बात पे फोकस करना है कि वो किस टर्म से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। ए के से सपोज स्टार्ट हो रहा है तो हमारे जो इस ए के से ए एन तक ऑब्जेक्ट्स हो गए वो आर ऑब्जेक्ट्स होंगे, तभी तो हम लास्ट सिलेक्शन करेंगे आर ऑब्जेक्ट्स का। जितने भी लास्ट सिलेक्शन है, हमें बोला गया था कि थ्री का करना है, तो लास्ट सिलेक्शन ए थ्री से ए फाइव तक है, है ना, थ्री ऑब्जेक्ट्स का। तो यहाँ पर आर ऑब्जेक्ट्स का सिलेक्शन है, ए के का अगर हम पोजीशन बता पाए कि first second third fourth fifth है ना, ए के की ऐसी कौन सी पोजीशन होगी, तो उसी पोजीशन को ध्यान में रखते हुए उतने ही हमारे नंबर ऑफ वेज आ जाएंगे, ठीक है, तो इसको समझने के लिए हम एपी का यूज करेंगे, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का आपने पढ़ ही लिया होगा। तो यहाँ पर देखो जो मैंने यहाँ पर यूज किया है 1 2 3 4 5 आर, आर प्लस वन, तो ऐसे ही एन तक जा रहे हैं हम, है ना। तो ये एक एपी ही हो गई है जिसका जो कॉमन डिफरेंस है वो कितना है, टू माइनस वन, वन है कॉमन डिफरेंस, सारे सारे नेचुरल नंबर्स ही है, ठीक है। तो यहाँ पर कॉमन डिफरेंस हमें 1 पता चल गया है, लेकिन हमें क्या करना है, लास्ट में डील करना है, लास्ट के टर्म्स को, ठीक है। तो अगर ये ए एन है, है ना, और इसको हम फर्स्ट टर्म मान ले, फर्स्ट टर्म, और यहाँ पर ये आर टर्म्स है, तो ये कौन सा टर्म हो जाएगा, आरथ टर्म हो जाएगा, ठीक है। तो लास्ट टर्म से हमें, लास्ट साइड से हमें आरथ टर्म फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो वो जो पोजीशन आएगी वो फ्रंट से ही आएगी, नो डाउट। तो यहाँ पर आपको करना क्या है कि जैसे यहाँ पर तो इंक्रीजिंग एपी है, लेकिन अगर उधर से हम देखें तो वो डिक्रीजिंग एपी होगी। जैसे ये है n, n minus one, N minus two, N minus three, इस तरीके से। तो वहां से अगर हम देखें तो वो हो जाएगा नेगेटिव कॉमन डिफरेंस, ठीक है। तो कॉमन डिफरेंस आ जाएगा माइनस वन। तो यहाँ पर अगर हमें k का पोजीशन फाइंड आउट करना है तो k इक्वल्स टू हो जाएगा, फर्स्ट टर्म लिखते हैं ए एन, है ना। तो फर्स्ट टर्म अगर हम उल्टी तरफ से देखें तो n हो जाएगा फर्स्ट टर्म, तो n प्लस, और हमें आरथ टर्म का वैल्यू फाइंड आउट करना है, दैट मीन्स उसको लिखेंगे हम r माइनस वन। आपने पढ़ा होगा ये formula, A N equals to A plus N minus one D. लेकिन इस फॉर्मूला को इस सिचुएशन में देखो, ठीक है। तो जो एनथ टर्म हम देखते हैं यहाँ पर आरथ टर्म का वैल्यू देख रहे हैं के का, और फर्स्ट टर्म यहाँ पर ए है तो फर्स्ट टर्म यहाँ पर हमारा एन है, ठीक है, n plus R minus one, और डी, डी कितना है, कॉमन डिफरेंस माइनस वन, क्योंकि हम अपोजिट साइड को जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो के की पोजीशन कितनी आ जाएगी, एन प्लस ये माइनस वन है तो अंदर मल्टीप्लाई होगा तो माइनस आर और minus one minus one plus one हो जाएगा, तो के आ जाएगा n minus R plus one. तो इस के की पोजीशन हम इजीली देख पा रहे हैं कि ये हो गई n minus R plus one, और जितनी भी पोजीशन होगी इसकी उतना ही नंबर ऑफ वेज में हम सेलेक्ट पर सेलेक्ट कर पाएंगे आर कंसेक्यूटिव ऑब्जेक्ट्स। इतना तो हमने क्लियर कर ही दिया था। तो यहाँ पर अगर हम जनरलाइज कर ले इस फॉर्मूला को और इसकी हेल्प से हम सारे के सारे जो सिचुएशन देखी है उसमें यूज करें तो देखते हैं k equals to n minus R plus one, तो नंबर ऑफ वेज जो यहाँ से आएगा कितना आएगा, देखो n कितना था यहाँ पे 5 था, तो 5 माइनस आर है ना, आर कितना है 2 है, प्लस 1, तो यहाँ से कितना आ जाएगा वैल्यू 5 माइनस 2 3 प्लस 1 4। तो ये आप देख ही सकते हैं कि जो हमने ऐसे ही देखा था कि फोर ऑब्जेक्ट्स फोर सिलेक्शन आ रहे हैं, उसी तरीके से अगर हम फॉर्मूला से जाएं तो हमारा फोर सिलेक्शन ही आ रहे हैं। सेकंड केस में भी अगर हम देखें तो यहाँ पर देखो एन कितना हो जाएगा, फाइव माइनस आर, आर कितना है थ्री प्लस वन, तो five minus three two plus one three, तो यहाँ पर भी जो थ्री है आंसर वो सेम ही है, ठीक है। तो इसीलिए हम बोल सकते हैं कि अगर हमें एन ऑब्जेक्ट्स में से रो के अंदर आर कंजुगेटिव ऑब्जेक्ट्स को सेलेक्ट करना है तो कितने वेज में कर सकते हैं, n minus r plus one ways में, ठीक है। इसको फॉर्मूला के फॉर्म में लिख सकते हैं, तो ये आ जाएगा आपका number of ways of selecting r consecutive objects out of n objects in a row equals to n minus r plus one, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, आगे हम इसको और यूज करने वाले हैं। चलिए अब देखते हैं कि सर्कल पे अगर हमारे पास कुछ ऑब्जेक्ट्स है तो उसमें कंजुगेटिव सिलेक्शन कितने वेज में कर सकते हैं। तो ये सपोज हमारे पास सर्कल है, इस पे ज़्यादा नहीं, मैं फोर ऑब्जेक्ट्स ले रहा हूँ जस्ट अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए, फिर उसको जनरलाइज कर लेंगे। तो यहाँ पर फोर ऑब्जेक्ट्स हैं, टू टू कंजुगेटिव ऑब्जेक्ट्स का हमें सिलेक्शन करना है, कितने वेज में हो सकता है देखते हैं। तो ए वन से ए टू तक हम एक सिलेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। सिमिलरली ए टू से ए थ्री तक का एक कंजुगेटिव सिलेक्शन होगा, ए थ्री से ए फोर तक का एक कंजुगेटिव सिलेक्शन होगा। जैसे हम देखते थे रो में अगर A one, A two, A three और ए फोर लिखा हुआ है तो यहाँ पर कैसे होगा, ए टू से ए थ्री, ए थ्री से ए फोर। अब ए फोर के सामने कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं है तो इसलिए ये कंस्ट्रेंट बन जाता था कि जो लास्ट सिलेक्शन है वो यहीं पर स्टॉप हो जाएगा और जो यहाँ पर फर्स्ट टर्म होगा, मतलब जहां से सेलेक्ट, लास्ट सिलेक्शन स्टार्ट हो रहा है उसी का पोजीशन हमें नंबर ऑफ वेज देता है, ठीक है। लेकिन सर्कल में वो कंस्ट्रेंट नहीं है क्योंकि हम ए फोर से ए वन तक का भी सिलेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए हम बोल सकते हैं कि जो लास्ट सिलेक्शन हुआ सर्कल के केस में वो ए फोर से ए वन तक हुआ, तो ए फोर की पोजीशन हमें चाहिए, ठीक है, और इसकी पोजीशन ही हमें बताएगी नंबर ऑफ वेज कितना है, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कि ये फर्स्ट ऑब्जेक्ट है, सेकंड, थर्ड और ये कितना होगा, फोर्थ ऑब्जेक्ट होगा और एन इक्वल्स टू फोर हो जाए, हो जाएगा। और हमें पता था कि जो स्मॉल एन है that means number of objects है कितने सर्कल पे, वो भी फोर ही थे, ठीक है। तो इसीलिए हम बोल सकते हैं कि जितने भी नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स है वही हमारा नंबर ऑफ वेज हो जाएगा। इसमें से अगर आप थ्री थ्री को भी सिलेक्ट करेंगे, A one, A two, A three, A two, A three, A four, A three, A four, A one और A four, A one, A two, ठीक है। तो थ्री थ्री का भी करेंगे तो भी हम ए फोर पे लास्ट में जाएंगे ही जाएंगे, क्योंकि उसके बाद भी बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स है ही सिलेक्शन के लिए। तो सिलेक्शन हमारे उतने ही होंगे जितने नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स होंगे सर्कल पे। तो इसीलिए हमने लिख दिया है number of ways of selecting r consecutive objects out of n objects on a circle equals to n.
तो कितना भी ऑब्जेक्ट्स का सिलेक्शन करना हो, है ना, आर बस एन से कम होना चाहिए, है ना, तभी तो हम उनको सेलेक्ट कर पाएंगे, तो वो हो जाएगा हमारा एन, ठीक है। अब पैरेललोग्राम कैसे बन सकते हैं उसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। If m parallel lines in a plane are intersected by other n parallel lines, then find the number of Parallelograms so formed. तो यहाँ पर हमारे पास m parallel lines है, तो कुछ इस तरीके की होंगी, बहुत सारी लाइंस होगी, m तो एक आर्बिट्रेरी नंबर है, ठीक है, तो ऐसे करके हमारे पास m parallel lines है, ठीक है। Similarly n another parallel lines है, तो कहीं ना कहीं ऐसे, ये तो लाइंस तो इन्फिनिटी तक होती है, तो जो अनदर n parallel lines है वो कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट ही कर रही होगी उनको, तो हम एज्यूम कर लेते हैं कुछ इस तरीके से अनदर n parallel lines है, ठीक है, वो आपस में पैरेलल है, तो इनके पैरेलल नहीं है, नहीं है, वो आपस में इस तरीके से पैरेलल है। सपोज ये हमारे पास n parallel lines है, ठीक है, और भी हो सकती है। तो यहाँ पर हमें प्रोसेस जानना है पैरेललोग्राम को कैसे बनाएं हम, ठीक है, तो उसके लिए मैं थोड़ा कलर चेंज कर लेता हूँ। अब यहाँ पर देखो पैरेललोग्राम एक तो ये है, ठीक है। अब इस पैरेललोग्राम को बनाने के लिए क्या हमें रिक्वायरमेंट थी, इसके लिए हमें एक तो ये लाइन चाहिए थी, एक ये लाइन चाहिए थी। तो ये लाइंस कहाँ से आई, ये जो एम पैरेलल लाइंस थी कुछ इस तरीके से, उनमें से हमने दो लाइंस चूज कर ली, और जो ये अनदर टू लाइंस हैं वो एन पैरेलल लाइंस में से आई है। समझ में आ रही है इतनी बात? तो यहां पर देखो अनदर पैरेललोग्राम क्या हो सकता है, एक ये भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि ये पैरेलल लाइंस है तो पैरेललोग्राम ही बनेगा, और ये भी पैरेलल लाइंस है। तो ये जो दो लाइंस है ये एम पैरेलल लाइन से आई, और जो ये वाली लाइंस है ये आई हमारी एन पैरेलल लाइन से, ठीक है। तो इसका मतलब है कि अगर हम एम में से, है ना, जो एम लाइंस है उनमें से अगर टू लाइंस कोई भी चूज कर ले और साथ ही साथ एन में से कोई टू लाइंस चूज कर ले तो हमारा एक पैरेललोग्राम बन ही जाएगा। अब इसमें ये मैटर नहीं करता है कि हमने इधर को कितनी चूज करी है, मतलब इसमें बीच में एक ये लाइन भी है ना, बट उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई भी हम टू चूज कर ले। कुछ इस तरीके से भी हो सकता है, मान लो ये है, ठीक है, तो ये भी एक पैरेललोग्राम ही बनेगा। अब इसमें बीच में कितनी लाइंस आ रही है उससे फर्क नहीं पड़ता, बस हमें क्या करना है कि एन पैरेलल लाइंस में से कोई भी टू लाइंस चूज करनी है, एम पैरेलल लाइंस में से कोई भी टू लाइंस चूज करनी है। तो नंबर ऑफ वेज क्या हो गया है, सिंपली कितने टोटल Parallelograms बन सकते हैं इस पे बात करें अगर, तो पहला टास्क है कि एम में से टू लाइंस को चूज करो, ठीक है, एंड पैरेललोग्राम बनाना है, that means हमें एन में से भी टू लाइंस को चूज करना होगा।
ठीक है, तो यहाँ पर आप इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर सकते हैं। जब भी आपको कुछ m और n की वैल्यू होगी तो आप इजीली आंसर कैलकुलेट कर सकते हैं। बस ये सोचने का प्रोसेस है कि कैसे हम उस फिगर को बना सकते हैं। इसी तरह की प्रॉब्लम्स हम आगे भी सोल्व करने वाले हैं। चलिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी प्रॉब्लम सोल्व करते हैं। In a chess board find the total number of first part is rectangles, second part is squares, third part is rectangles which are not squares. ठीक है, तो ये हमारे पास एक चेस बोर्ड है। आपने कभी ना कभी गेम खेला ही होगा चेस का, और अगर नहीं भी खेला है तो थोड़ा बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो होगा ही, देखा ही होगा। तो यहाँ पर हमारे पास एट स्क्वायर्स होते हैं, one two three four five six seven eight, है ना। तो ये एट कॉलम्स हो गए, और सिमिलरली एट रोज में भी, है ना, स्क्वायर्स होंगे। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, रेक्टेंगल्स फाइंड आउट करने हैं, कितने बनेंगे। तो रेक्टेंगल बनाने के लिए क्या है हमारे पास, कुछ इस तरीके से रेक्टेंगल बन जाएगा। तो इसके लिए हमें, है ना, वर्टिकल लाइंस चाहिए और कुछ हॉरिजॉन्टल लाइंस चाहिए। ठीक है, तो कितनी अवेलेबल लाइंस है वही पहले पता कर लें, और उसमें हम फिर देख लेंगे कि जो वर्टिकल है, वर्टिकल लाइंस में से अगर हमें टू लाइंस मिल जाए और हॉरिजॉन्टल में भी टू लाइंस मिल जाए तो हमारा एक रेक्टेंगल बन जाएगा। ठीक है, ये सिमिलर है Parallelograms के ही, जैसे हमने लास्ट प्रॉब्लम में सोल्व किया था। तो लाइंस देखते हैं कितनी है। तो फर्स्ट लाइन तो यही हो गई, one two three four five six seven eight nine. Similarly horizontal lines कितनी है, one two three four five six seven eight nine. तो हमने देखा कि एट बॉक्सेस थे या एट स्क्वायर्स थे, है ना, एट रोज थी, तो उसमें नाइन लाइंस की जरूरत पड़ी है। ठीक है, अब रेक्टेंगल बनाने के लिए रेक्टेंगल ऐसा भी है और रेक्टेंगल ऐसा भी हो सकता है, बड़ा सा, कितना भी बड़ा हो सकता है हमें उससे फर्क नहीं है, बस हमें इतनी बात इंपॉर्टेंट है कि टू वर्टिकल लाइन सेलेक्ट करनी है और टू हॉरिजॉन्टल लाइन सेलेक्ट करनी है, तो हमारा रेक्टेंगल बन जाएगा। ठीक है, तो बिल्कुल Parallelograms की तरह ही है। इसमें क्या करना है, नाइन लाइंस में से हमें टू लाइंस चूज करनी है। सपोज ये हॉरिजॉन्टल लाइंस में से है ना, नाइन में से हमने टू चूज कर ली एंड मल्टीप्लाई करेंगे, वर्टिकल लाइंस में से भी हमें टू लाइंस चूज करनी है। तो ये क्या हो जाएगा, नाइन सी टू का स्क्वायर। तो नाइन सी टू क्या होगा, nine into eight by two का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर हम टू से एट को कैंसिल करेंगे फोर टाइम्स, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का स्क्वायर, है ना, कुछ नंबर आ जाएगा। तो यहाँ पर हमें नेक्स्ट प्रॉब्लम सोल्व करनी है स्क्वायर्स की। ठीक है, तो नंबर ऑफ स्क्वायर्स कितने होंगे ये बहुत इंटरेस्टिंग है। तो यहाँ पर देखो ये रेक्टेंगल है बट ये एक स्क्वायर नहीं है। अब एक इंपॉर्टेंट बात ये भी है कि जैसे ये एक स्क्वायर है, है ना, तो इसके अंदर एक ही बॉक्स है, तो इसको हम रेक्टेंगल भी काउंट करेंगे क्योंकि रेक्टेंगल भी एक स्क्वायर का स्पेशल केस ही है, ठीक है, जिसकी साइड सेम है दोनों साइड। तो लेकिन rectangle choose, sorry square choose करने के लिए या सेलेक्ट करने के लिए एक स्पेशल बात यह है कि जितने हम हॉरिजॉन्टल में चूज करेंगे साइड्स, उतनी ही हमें वर्टिकल में भी चूज करनी होगी। क्या मतलब कि जैसे हमने वन वन चूज की है ना, इसमें इसके बीच में कोई भी लाइंस नहीं है और तो हमने वर्टिकल में वन वन ही चूज करनी है। जैसे अगर ये देखो, ये एक रेक्टेंगल है बट ये एक स्क्वायर नहीं है, क्योंकि हमने वर्टिकल में तो थ्री लाइंस चूज कर ली, consecutive lines one two and three, लेकिन हॉरिजॉन्टल में सिर्फ टू लाइंस ही चूज की है, है ना। तो हमें क्या करना है कि हमें हॉरिजॉन्टल में भी हमें थ्री लाइंस को चूज करना है। तो ये हो गई वन टू थ्री लाइंस और वर्टिकल में भी हो गई वन टू और थ्री लाइंस, तो एक हमारा ये एक डेफिनेटली स्क्वायर बन ही गया है, ठीक है। तो इतनी बात तो समझ में आ रही है कि हमें कंजुगेटिव लाइन सेम ही रखनी है, जितना भी हम हॉरिजॉन्टल में सेलेक्ट करेंगे उतना ही वर्टिकल में सेलेक्ट करेंगे और डिफरेंट डिफरेंट स्क्वायर्स हमें मिलते जाएंगे। जैसे यहाँ पर है, ये हमने वर्टिकल में one two three four line select करी, तो हॉरिजॉन्टल में भी हमें वन टू थ्री और फोर लाइन ही सेलेक्ट करनी होगी। तो ये आपको एक स्क्वायर बनता हुआ दिख रहा होगा, ठीक है। चलो इतना क्लियर हो गया है, यहां तक बनेगा ये। तो यहां पर अब इसको सोल्व करते हैं, प्रोसीड करते हैं। तो हम क्या करेंगे, हम चेक करेंगे कि कितने साइज का बन रहा है और कितने स्क्वायर्स बनेंगे उसके, ठीक है। तो अगर हम वन बाय वन की बात करें, जिसमें हम वन है ना, ये हो गया वन बाय वन का स्क्वायर, तो इसमें टू साइड्स हम हॉरिजॉन्टली चूज कर रहे हैं और टू वर्टिकली चूज कर रहे हैं, ठीक है। तो इसके कितने स्क्वायर्स बनेंगे, तो आप इजीली देख सकते हैं कि one two three four five six seven eight, eight ऐसे हैं, एट ऐसे हैं, तो एट एट जा सिक्सटी फोर बनेंगे, ठीक है। लेकिन एट कैसे आया वो थोड़ा सा देखते हैं। तो वन बाय वन के हमारे पास एट इंटू एट स्क्वायर्स बनेंगे। तो हमने देखा था कि कंजुगेटिव लाइंस का सिलेक्शन हम कैसे करते हैं, तो नाइन हमारे पास लाइंस हैं टोटल, और जब भी हमें स्क्वायर बनाना है तो हमें कंजुगेटिव का ही बनाना है, कंजुगेटिव लाइंस चूज करनी होगी। ऐसा नहीं है कि एक लाइन हमने यहाँ पे चूज कर ली, एक लाइन यहाँ पर और एक लाइन कहीं और चूज कर रहे हैं, ठीक है। सिर्फ कंजुगेटिव लाइन जो एक साथ ही है उन्हीं का सिलेक्शन करना है। तो उसका फॉर्मूला हमने सीखा था क्या, N equals to N minus R plus one. तो यहाँ पर हमेशा जो एन है वो नाइन लाइन्स है, किधर को भी चले जाए, प्लस वन माइनस आर, तो n equals to ten minus R. तो इस फॉर्मूले में जब भी हम आर की वैल्यू पुट करते जाएंगे तो हमें नंबर ऑफ वेज, कितने वेज में हम उसको सेलेक्ट कर सकते हैं वो हमें पता चलता जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो आर हमारा कितना रहेगा, वन बाय वन स्क्वायर के लिए आर रहेगा टू, क्योंकि हमें टू लाइंस हॉरिजॉन्टल सेलेक्ट करनी है, टू लाइंस वर्टिकल सेलेक्ट करनी है, तो कितने वेज में कर सकते हैं, ten minus two, eight ways में कर सकते हैं, ठीक है। और एट वेज में हम जब सेलेक्ट करेंगे हॉरिजॉन्टल लाइन और एट वेज में हम सेलेक्ट करेंगे वर्टिकल लाइन, तो इतने हमारे पास स्क्वायर्स बन जाएंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं टू क्रॉस टू की, जो हमने यहाँ पर बनाया है टू क्रॉस टू का, ठीक है, टू इधर को और टू इधर को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि थ्री हमने हॉरिजॉन्टल लाइन सेलेक्ट करनी है और थ्री वर्टिकल लाइन सेलेक्ट करनी है। तो आर की जगह अगर हम थ्री पुट करेंगे तो ये आ जाएगा ten minus three, that mean seven. तो सेवन वेज में हम हॉरिजॉन्टल लाइन सेलेक्ट कर सकते हैं, तो सेवन इंटू और सेवन वर्टिकल है ना, सेवन वेज में वर्टिकल लाइन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इसी तरीके से हम बढ़ते जाएंगे, थ्री क्रॉस थ्री क्रॉस थ्री, तो यहाँ पर आ जाएगा सिक्स क्रॉस सिक्स, है ना। अगर हमें फोर बाई फोर का साइज का चाहिए तो कितने वेज में हो सकता है, फाइव बाई फाइव में। सिमिलरली जब हम लास्ट का काउंट करेंगे eight by eight, that means जो बड़ा स्क्वायर होगा, ठीक है, complete square eight by eight का, तो कितने स्क्वायर्स बनेंगे आप देख ही सकते हैं कि एक ही बड़ा स्क्वायर बन रहा है, ठीक है। और अगर आप इस वेज में भी जाएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर वन क्रॉस वन वे में हम उसको बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं स्क्वायर्स में कितना नंबर ऑफ वेज में बना स्क्वायर्स। तो one square plus two square plus three square plus four square, है ना, इनका स्क्वायर्स करते जाएंगे, plus five square plus six square plus seven square plus eight square. तो ये हमारे टोटल नंबर ऑफ वेज हो गए जिसमें हम स्क्वायर्स बना सकते हैं, ठीक है, इतने स्क्वायर्स बनेंगे। तो यहाँ पर देखो आप देख सकते हैं नेचुरल नंबर के स्क्वायर्स का सम है, ठीक है। तो आपको एक फॉर्मूला पता ही होगा कि जब भी हम आर स्क्वायर की बात करते हैं और आर इक्वल्स टू वन से एन तक है तो इसका समेशन क्या आता है, N N plus one two N plus one by six, ठीक है। तो यहां पर आपको सिर्फ एन की वैल्यू, एन क्या है, एट तक जा रहे हैं हम, तो एन की वैल्यू एट इसमें पुट करनी है, तो क्या आ जाएगा answer, eight into N plus one nine into two N plus one, तो eight into two sixteen plus one seventeen by six. तो यहां पर देखो 6 से कैंसिल हो जाएगा कितना, ये 2 से अगर डिवाइड करें तो 3 टाइम्स और ये जाएगा 4 टाइम्स, 3 से 9 जाएगा 3 टाइम्स, तो ये आ गया फोर थ्री जा ट्वेल्व इंटू सेवनटीन। तो यहाँ से नंबर ऑफ स्क्वायर्स आपके कितने आ जाएंगे, 4 और 204, ठीक है। तो ये टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर्स आ गए आपके 204। अब थर्ड पार्ट है rectangles which are not squares, ठीक है। तो हमने बताया कि जो ये स्क्वायर्स है ये भी हमने रेक्टेंगल में काउंट कर लिए हैं, ठीक है। जब हमने सिर्फ 2 लाइंस चूज की थी तो ये भी तो एक वही केस है कि हमने 9 में से ये 2 लाइंस चूज कर ली और ये भी 2 लाइंस चूज कर ली, ठीक है। तो ये सब रेक्टेंगल्स के अंदर है, बट हमें वैसे रेक्टेंगल्स बताने हैं जो स्क्वायर्स नहीं है। That means कुछ इस तरह के रेक्टेंगल्स, सपोज लाइक दिस, ये एक स्क्वायर नहीं है। तो क्या करना है, सिंपली जो भी हमारे रेक्टेंगल्स टोटल बने उसमें से हम स्क्वायर्स वाले केस माइनस कर देंगे। तो टोटल कितने बने, 36 का स्क्वायर। तो अगर थर्ड पार्ट की हमें सोल्व करना है तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, number of rectangles which are not squares, तो ये आ जाएगा 36 का स्क्वायर माइनस 204, ठीक है। तो ये कैलकुलेशन आप इजीली कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि रेक्टेंगल्स के लिए क्या कंडीशन है, स्क्वायर्स के लिए क्या कंडीशन है। तो डिफरेंट डिफरेंट हमने केसेस देखे और फिर उनको ऐड कर दिया। तो इस तरीके से आप और भी डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस सोल्व कर सकते हैं। चलिए एक बढ़िया सा कंसेप्ट सीखते हैं through an example. The interior angles of a regular polygon measures 140 degree each, then find the number of diagonals of a polygon. तो हमारे पास एक पॉलीगन है, रेगुलर पॉलीगन है, जिसमें 140 डिग्री है ईच एंगल। तो अगर मैं इस तरीके से कुछ बना लूं, इस तरीके से कुछ रेगुलर पॉलीगन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डॉट से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ और यहाँ पर एन साइड से। तो देखो जो डायगोनल्स होंगे वो ये होंगे। एक तो अगर किसी भी वर्टिसेस को ज्वाइन कर दिया जाए तो वहां से हमें एक डायगोनल मिल जाता है, कुछ ये सारे डायगोनल्स होंगे, इनको भी मिला के एक डायगोनल मिलेगा, ठीक है। या फिर मैं इनको इससे मैच कर दूं, तो ऐसे बहुत सारे डायगोनल्स होंगे। तो उन डायगोनल्स का हमें काउंट बताना है कि कितने हैं, ठीक है। तो यहां पर देखो, अगर मैं कोई ट्रायंगल बना लूं तो यहां पर अगर 3 वर्टिसेस हैं तो 3 ही साइड्स होगी, ठीक है, और 3 ही एंगल्स होंगे।
एंगल्स भी थ्री, साइड भी थ्री, वर्टिसेस भी थ्री। तो यहाँ पर हमने एन साइडेड पॉलीगन माना है तो उसमें एन ही वर्टिसेस होंगे, ठीक है। या हम ऐसा बोल सकते हैं कि एन पॉइंट्स थे एक प्लेन में और उनको मिलाते हुए हमें एक पॉलीगन बनाया और उसके नंबर ऑफ डायगोनल्स बताओ, ठीक है। तो नंबर ऑफ डायगोनल्स अगर हमें फॉर्मूला बनाना है तो देखते हैं कैसे बना सकते हैं। नंबर ऑफ डायगोनल्स कैसे आएंगे, देखो किसी भी टू वर्टिसेस को या किसी भी टू पॉइंट्स को अगर हम ज्वाइन कर दे तो वहां से हमें एक डायगोनल मिल जाएगा, ठीक है। बट उसमें एक प्रॉब्लम आ जाएगी कि जैसे ये वाला वर्टिस है और एक ये वाला पॉइंट है, तो इन दोनों को अगर ज्वाइन किया तो वो डायगोनल के, सॉरी पॉलीगन के डायगोनल ही बन रहे हैं, पॉलीगन की साइड भी बन रही है, ठीक है। टू पॉइंट्स को अगर हम ज्वाइन करते हैं तो एन पॉइंट से एन साइड बन रही है तो उन साइड्स को हम माइनस कर देंगे, ठीक है, जो टोटल केसेस होंगे। तो एन पॉइंट में से अगर हम टू को सेलेक्ट कर ले तो एन सी टू हमारे नंबर ऑफ साइड्स और नंबर ऑफ डायगोनल्स दोनों को ऐड करके मिल, मिल जाएगा। माइनस अगर हम इसमें नंबर ऑफ साइड्स माइनस कर दें तो सिर्फ डायगोनल्स की वैल्यू मिलेगी हमें, ठीक है। तो नंबर ऑफ डायगोनल्स इस तरीके से आप बना सकते हैं, इतने काउंट आएगा। तो यहाँ पर सिंपली हमारा एम है कि हमें एन का वैल्यू पता चल जाए, ठीक है। वो कहाँ से पता चलेगा, हमें पता है कि हर एक एंगल 140 डिग्री का है, ठीक है। तो कोई भी पॉलीगन हो या कोई भी क्लोज्ड फिगर हो अगर, तो उसमें अगर हमें पता है कि कितनी साइड्स हैं, ठीक है, तो उन सभी एंगल्स का सम, जैसे यहाँ पर थीटा, यहाँ पर थीटा, थीटा, तो सभी एंगल्स का सम कितना आता है, N minus two into one eighty degree. ये आपने लोअर क्लासेस में पढ़ा होगा। अगर आप इसको ट्रायंगल में सेट करके देखें तो ट्रायंगल में देखो थ्री साइड्स हैं और थ्री को अगर पुट करोगे तो यहाँ पर आएगा three minus two one and one into one eighty, तो जो सभी एंगल्स का सम है ट्रायंगल के इंटरनल एंगल्स का वो आ जाएगा वन एट्टी। ऐसे ही आप क्वाड्रिलेटरल का चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो N minus two into one eighty आएगा, लेकिन हमें दिया हुआ है यहाँ पर ईच एंगल इज 140 डिग्री और रेगुलर पॉलीगन है, दैट मीन्स हर एक एंगल कितना होगा, सपोज थीटा होगा, सेम होगा, ठीक है, रेगुलर पॉलीगन में। तो सभी एंगल्स का सम जो है पॉलीगन के अंदर N minus two one eighty degree. तो अगर थीटा की बात करें तो थीटा कितना हो जाएगा, सभी एंगल्स का sum upon number of sides या नंबर ऑफ एंगल्स, जितने साइड्स उतने ही एंगल्स, ठीक है। तो यहां पर हमारे पास एस क्या है, N minus two 180 degree upon number of sides, और ईच एंगल का जो मेजर है वो कितना है 140 डिग्री, तो ये पुट कर देते हैं। तो 180 डिग्री को डिनोमिनेटर में ले जाएंगे तो ये बन जाएगा n minus two upon n, 140 degree upon 180 degree. तो यहाँ से ऊपर नीचे 20, 20 से आप माइनस, डिवाइड कर दोगे तो ये आ जाएगा 7 और ये आ जाएगा 9, ठीक है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो 9 की एन माइनस टू से, तो ये आ जाएगा नाइन एन माइनस एटीन और एन इंटू सेवन आ जाएगा सेवन एन। सेवन एन को इधर ले आएंगे तो nine n minus seven n two n और माइनस एटीन को उधर ले जाओ तो two n equals to eighteen, तो एन आ गया हमारा 9। दैट मीन्स पॉलीगन के अंदर 9 साइड्स हैं या 9 पॉइंट्स हैं या 9 एंगल्स हैं, तो नंबर ऑफ डायगोनल्स कितने आ जाएंगे, capital N equals to nine C two minus nine, ठीक है। तो यहां से नाइन सी टू आ जाएगा nine into eight by two minus nine, two से एट जाएगा 4 टाइम्स, तो ये आ जाएगा थर्टी सिक्स माइनस नाइन, तो नंबर ऑफ डायगोनल्स हमारे आ गए हैं 27, ठीक है। Nine C two minus nine आपको समझ में आ गया होगा। नाइन सी टू वे वाले केसेस से हम एन पॉइंट्स को, है ना, 9 पॉइंट्स को सेलेक्ट कर रहे हैं, 2 पॉइंट्स को सेलेक्ट कर रहे हैं एट अ टाइम, और माइनस नाइन इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये वाले जो साइड्स है ये भी 2 वर्टिसेस को या 2 पॉइंट्स को ज्वाइन करके ही बना है, लेकिन वो डायगोनल नहीं है, इसीलिए हम 9 माइनस कर दे रहे हैं, ठीक है। चलिए अब सीखते हैं कि अगर कोई पर्टिकुलर नंबर ऑफ पॉइंट्स हमारे पास हो प्लेन के अंदर तो कितनी डिफरेंट ज्योमेट्रीज बन सकती हैं, number of geometries find out करेंगे। यहां पर है there are n points in a plane, out of these points no three are in the same line except m points which are collinear, then the total number of straight lines, triangles and quadrilateral. तो यहां पर हमारे पास m पॉइंट्स कोलिनियर है, दैट मीन्स कुछ इस तरीके से है, ठीक है, जो एक ही लाइन में लाई करेंगे। तो यहां से हम एक लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये कितने हैं, इस लाइन के ऊपर m पॉइंट्स है जो हमारे प्लेन के अंदर गिवन है, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ पॉइंट्स कितने हैं, n पॉइंट्स हैं, तो कुछ इस तरीके से होंगे कहीं पर भी, ठीक है। बट ये जो n पॉइंट्स हैं उनमें से सिर्फ जो m पॉइंट्स है वो एक लाइन पे है और जो बाकी सारे के सारे पॉइंट्स हैं वो एक लाइन पे लाइन नहीं करेंगे, ठीक है। 3 पॉइंट्स या 3 से ज़्यादा एक पॉइंट्स लाइन नहीं करेंगे लाइन पे। 2 पॉइंट्स को अगर हम कंसिडर करें तो हमेशा एक लाइन बन ही सकती है 2 पॉइंट्स से, ठीक है। जैसे यहाँ पर 2 पॉइंट्स है, तो इनसे हम एक लाइन बना सकते हैं। और अगर हम किसी और टू पॉइंट्स को कंसिडर करें तो उनसे डिफरेंट लाइन बनेगी, है ना। किसी भी टू पॉइंट्स को ले लो जो कोलिनियर नहीं बोले गए हैं, है ना, तो उनसे एक लाइन बन सकती है। बट जो कोलिनियर पॉइंट्स है, एम पॉइंट्स है, उनमें प्रॉब्लम क्या हो रही है कि अगर हम इन टू पॉइंट्स को ले तो फिर भी हमें ये ही लाइन मिलेगी, अगर इन टू पॉइंट्स को ले ले, है ना, डिफरेंट पॉइंट्स को, तो यहाँ से भी एक ही लाइन मिलेगी, सेम लाइन मिलेगी। और अगर इस पॉइंट को और लास्ट के पॉइंट को ले ले तो भी सेम ही लाइन मिलेगी, ठीक है। तो वैसे केसेस जहाँ से हमें बार-बार सेम ही लाइन मिल रही है उनको हमें माइनस करना होगा, ठीक है। तो टोटल हमारे पास प्लेन के अंदर एन पॉइंट्स हैं और टू पॉइंट्स को चूज करके हम एक लाइन बना सकते हैं, तो टोटल नंबर ऑफ लाइंस हो जाएगी हमारी एन सी टू, ठीक है। Out of N points two points को सेलेक्ट कर रहे हैं हम हर बार। लेकिन यहाँ पर जहाँ पर एवरी टाइम टू पॉइंट्स को सेलेक्ट करने के बाद सेम लाइन मिल रही है तो हमें उन लाइंस को माइनस करना होगा, क्योंकि हमने उनको भी मान लिया है कि वहां से भी डिस्टिंक्ट लाइन मिलेगी, ठीक है। तो इसीलिए हम एन सी टू माइनस कर देंगे। और अब ये एक लाइन तो मिल ही रही है ना इन एम पॉइंट से, ठीक है, तो इसको हमें ऐड करना होगा। एम सी टू में हमने सारे के सारी लाइंस माइनस कर दी हैं, तो वन ऐड इसलिए किया क्योंकि हमें एक लाइन तो मिल ही रही है इससे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हमें अब number of triangles find out करने हैं कि इन सभी पॉइंट से कितने नंबर ऑफ ट्राइंगल्स बन सकते हैं, ठीक है। तो ट्राइंगल्स के लिए हम कोई भी थ्री पॉइंट्स ले लेंगे अगर, तो हमारा काम बन जाएगा कुछ इस तरीके से, एक ट्राइंगल बन जाएगा थ्री पॉइंट्स को चूज करके। दैट मीन्स जो टोटल पॉइंट्स हैं एन सी थ्री वेज में हम इतने ट्राइंगल्स बना सकते हैं एन सी थ्री, ठीक है। लेकिन यहाँ पर भी एक प्रॉब्लम है कि जो ये एम पॉइंट्स हैं, यहाँ पर अगर हमने तीनों के तीनों पॉइंट चूज कर लिए एम वाले, ठीक है, लाइन वाले, तो यहाँ से ट्रायंगल ना बन के सिर्फ वो लाइन सेगमेंट ही बनेगा। क्लियर हो रही है इतनी बात? क्योंकि वो एक ही लाइन में है, कोलिनियर है, तो इसीलिए यहाँ पर जो ये यहाँ से ट्रायंगल बन रहे हैं M out of M points हम थ्री थ्री को सेलेक्ट करके जो ट्रायंगल्स बना रहे हैं इन एन पॉइंट्स में, क्योंकि एन पॉइंट्स तो सारों को इंक्लूड करके है ना, एम भी उसी में है, तो वो वाले केसेस हमें माइनस करने होंगे, तो हम कर देंगे एम सी थ्री। तो ये रॉन्ग वाले केसेस जहां पर हम सोच रहे थे कि ट्रायंगल बन रहा होगा तीन पॉइंट्स को लेके, बट वहां पर सिर्फ एक लाइन सेगमेंट बन रहा है, तो इसीलिए हम वो केसेस माइनस कर देंगे। अब बात करते हैं क्वाड्रिलेटरल की। तो क्वाड्रिलेटरल के लिए हमें फोर पॉइंट्स चाहिए, ठीक है। तो टोटल एन पॉइंट्स में से अगर हम एन सी फोर लिख दें तो ये हो गई total number of quadrilaterals. But यहाँ पर अगेन जो एम वाले हैं, कोलिनियर वाले, यहाँ पर प्रॉब्लम क्या हो जाएगी, मान लो हमने ये थ्री पॉइंट्स चूज कर लिए एम से और एक पॉइंट ले लिया बाहर से, ठीक है, तो ये क्या बन गया है, ये तो एक ट्रायंगल बन गया है। बट हम ऐसा सोच रहे थे कि अगर कोई भी फोर पॉइंट्स ले लेंगे, ये, ये और ये और ये वाला, तो यहाँ से एक हमें क्वाड्रिलेटरल मिल जाएगा। लेकिन वैसा नहीं हुआ क्योंकि तीन पॉइंट तो एक ही लाइन पर हो गए, तो ट्रायंगल बन गया। तो वो केसेस जहाँ पर हम तीन पॉइंट्स एम से चूज कर रहे हैं वो वाले हमें माइनस कर देंगे, तो एम सी थ्री और एक पॉइंट कहाँ से लेंगे हम, कंसिडर करेंगे, वो पॉइंट आएगा कहीं से भी जो टोटल एन में से एम माइनस कर दे, तो जो एन माइनस एम पॉइंट्स बनेंगे, जो थ्री को अगर ले तो नॉन कोलिनियर है, तो उनमें से हम एक पॉइंट चूज करेंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा N minus M C one, ठीक है। और दूसरा केस क्या हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है कि चारों के चारों पॉइंट्स हम एम से ही सेलेक्ट कर ले, ठीक है, तो उस केस में भी प्रॉब्लम हो जाए क्योंकि हम सोचे थे कि वो क्वाड्रिलेटरल बनेगा लेकिन वो बन गया एक लाइन सेगमेंट। तो इसीलिए जो एम सी फोर वाले केसेस हैं, ठीक है, वो भी हम माइनस कर देंगे। तो अब यहाँ पर चारों के चारों पॉइंट सिर्फ हमने एम सी फोर से ही सेलेक्ट कर लिए, ठीक है, तो ये हमारा क्वाड्रिलेटरल आ जाएगा, नंबर ऑफ क्वाड्रिलेटरल्स। तो इस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट वेज में Geometry को बना सकते हैं, कितने नंबर ऑफ वेज में कितनी स्ट्रेट लाइन बनेगी, कितने क्वाड्रिलेटरल बनेंगे, इजीली आप फाइंड आउट कर सकते हैं। बट ये देखना है कि उस फिगर के लिए कितने पॉइंट्स के हमें सिलेक्शन करना है, कितने पॉइंट की जरूरत है, उसी के अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए एक अच्छा सा Example सोल्व करते हैं। The maximum number of intersection points of m circles and m straight lines is 11, then the value of m. तो यहाँ पर हमें m की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। M क्या है, सर्कल्स का कितने सर्कल्स हैं, और स्ट्रेट लाइंस का वैल्यू कि कितने स्ट्रेट लाइंस हैं, और उनके जो मैक्सिमम इंटरसेक्शन पॉइंट्स हैं वो है 11, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, अगर हम एक सर्कल कंसिडर कर लें और फिर दूसरा सर्कल ले लें कुछ इस तरीके से, तो कितने होते हैं मैक्सिमम इंटरसेक्शन पॉइंट्स, टू होते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एम सर्कल्स है, टू सर्कल्स की तो बात नहीं हो रही है, तो और भी सर्कल्स हो सकते हैं। सपोज हमने कुछ इस तरीके का सर्कल ले लिया, ठीक है, तो यहाँ पर सेम इंटरसेक्शन पॉइंट से पास कर गया अगर वो सर्कल, तो यहाँ पर अभी भी थ्री सर्कल से भी कितने इंटरसेक्शन पॉइंट मिल रहे हैं, टू ही मिल रहे हैं। तो यहाँ पर इंटरसेक्शन पॉइंट्स तो मैक्सिमम नहीं हुए। और सपोज हमने जो लाइन है वो भी यहाँ से ड्रॉ कर दी, ठीक है, अब हमने लाइन भी कंसिडर कर ली, फिर भी हमारे जो नंबर ऑफ इंटरसेक्शन पॉइंट्स है वो टू ही है। ठीक है, तो इस तरह के केसेस हम कंसिडर नहीं करेंगे क्योंकि इसमें हमें मैक्सिमम इंटरसेक्शन पॉइंट्स नहीं मिल पा रहे। तो अगर कोई दो सर्कल है कुछ इस तरीके से, तो यहाँ पर तो हमें इंटरसेक्शन पॉइंट्स मिल ही गए, ठीक है, लेकिन जो थर्ड सर्कल है वो कुछ इस तरीके से होना चाहिए, ठीक है, जो फर्स्ट सर्कल से भी कुछ इंटरसेक्शन पॉइंट्स बना रहे हैं कुछ इस तरीके से, और सेकंड सर्कल के साथ भी कुछ इंटरसेक्शन पॉइंट मिल रहा है इस तरीके से। ठीक है, समझ में आ रही है बात। और अगर लाइंस हो तो लाइन भी कुछ इस तरीके की होनी चाहिए कि हर एक सर्कल को वो इंटरसेक्ट कर रहा है। ठीक है, तो इसीलिए हमें मैक्सिमम नंबर तभी मिलेंगे जब हम इस तरीके के केसेस कंसिडर करेंगे। ठीक है, तो अब हम बात कर लेते हैं कौन-कौन से हमारे इंटरसेक्शन पॉइंट्स बनेंगे, पॉसिबल इंटरसेक्शन पॉइंट्स। अगर हमारे पास दोनों सर्कल हैं, ठीक है, तो सर्कल से हमें टू इंटरसेक्शन पॉइंट्स हमेशा देखने को मिलेंगे। ठीक है, अगर कोई टू लाइंस है तो लाइन से हमें सिर्फ एक ही इंटरसेक्शन पॉइंट हमेशा मिलेगा। ठीक है, अगर हमारे पास एक लाइन है और एक सर्कल है, ठीक है, तो इस केस में भी हमें टू इंटरसेक्शन पॉइंट्स मिलेंगे मैक्सिमम। ठीक है, तो अब हम देख लेते हैं कि कितने मैक्सिमम इंटरसेक्शन पॉइंट्स हमें मिल सकते हैं। हमें पता है कि 11 ही हमारे पास मैक्सिमम है, तो उसके अकॉर्डिंग हमें एम सर्कल और एम स्ट्रेट लाइंस में से चूज करना है इंटरसेक्शन पॉइंट्स। तो हमारे पास एम सर्कल्स हैं, उसमें से अगर हम टू सर्कल्स को चूज करें, सेलेक्ट करें, तो कितने वेज में कर सकते हैं, एम सी टू। ठीक है, और हर एक सिलेक्शन से हमें टू इंटरसेक्शन पॉइंट्स मिल रहे हैं, इतना तो क्लियर है। ठीक है बात। अब देखो एम स्ट्रेट लाइंस है, ठीक है, तो एम स्ट्रेट लाइंस में से अगर हम टू टू स्ट्रेट लाइंस का सिलेक्शन करें तो कितने होंगे total number of selections, M C two. और हर एक सिलेक्शन से जब हम टू स्ट्रेट लाइंस को सेलेक्ट कर रहे हैं तो हमें एक इंटरसेक्शन पॉइंट मिल रहा है। ठीक है, इतनी बात। तो यहाँ पर आ जाएगा वन से मल्टीप्लिकेशन, प्लस अगर हम एक सर्कल और एक स्ट्रेट लाइन को कंसिडर करेंगे तो क्या करना होगा, एम सर्कल में से हमें एक सर्कल चूज करना होगा एंड इंटरसेक्शन पॉइंट के लिए एम स्ट्रेट लाइन में से एक स्ट्रेट लाइन को चूज करना होगा। तो इस सिलेक्शन से हमें कितने इंटरसेक्शन पॉइंट्स मिलेंगे, टू मिलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आ जाएगा टू और ये हो गए टोटल इंटरसेक्शन पॉइंट्स, तो इसको लिख देंगे हम 11 के इक्वल। ठीक है, अब सिंपली यहाँ से m की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो देखो इन दोनों टर्म्स में से अगर हम एम सी टू को कॉमन ले लेंगे तो यहाँ से बचेगा टू और यहाँ से बचेगा वन, तो टू प्लस वन हो जाएगा ऐड, क्योंकि बीच में प्लस है तो इसलिए इस यहाँ से मल्टीप्लाई हो जाएगी सिंपली थ्री से। और एम सी टू को क्या लिख सकते हैं, एम एम माइनस वन, है ना, नीचे टू है तो हम एक कम करते हुए लिखेंगे टू टाइम्स वन और टू, और नीचे टू फैक्टोरियल आएगा जिसका वैल्यू टू ही रहेगा, ठीक है। अब अगर यहाँ पर बात करें तो यहाँ से क्या होगा, एम सी वन का मतलब है M into again M C one, तो अगेन एम, तो एम इंटू एम हो जाएगा एम स्क्वायर, और टू से भी मल्टीप्लाई है तो ये आ जाएगा two m square equals to eleven. Clear है इतनी बात। अब देखो यहाँ पर भी नीचे टू है तो इससे सारे टर्म्स में टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो क्या होगा, फर्स्ट टर्म में जब हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टू कैंसिल हो जाएगा और थ्री से मल्टीप्लाई होगी तो ये बन जाएगा थ्री एम स्क्वायर और थ्री एम के अंदर मल्टीप्लाई होगी तो ये आ जाएगा माइनस थ्री एम, ठीक है। अब इस टू से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे सारी जगह तो ये आ जाएगा four m square equals to eleven into two twenty two, ठीक है। अब ये सिंपली क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमें सोल्व करनी है तो यहाँ से आ जाएगा three plus four seven m square minus three m, और इसको भी इधर ले आएंगे तो minus twenty two equals to zero. तो हम, हमें अब क्या करना है, ट्वेंटी टू इंटू सेवन के ऐसे फैक्टर्स करने हैं कि मल्टीप्लाई करके आ जाए ट्वेंटी टू इंटू सेवन और माइनस करके, क्योंकि यहाँ पर माइनस है तो माइनस करके माइनस मतलब थ्री आ जाए, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। तो ट्वेंटी टू इंटू सेवन के फैक्टर्स क्या क्या होंगे, सेवन, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी टू, ठीक है। और यहाँ से क्या आ जाएगा, टू से डिवाइड करेंगे तो इलेवन बचेगा और इलेवन से डिवाइड करेंगे तो वन बचेगा, ठीक है। अब हमें थ्री लाना है तो कैसे कर सकते हैं, सेवन इंटू टू फोर्टीन और इलेवन को कंसिडर कर लेंगे तो फोर्टीन माइनस इलेवन थ्री बन जाएगा। चलिए करते हैं, तो seven m square minus fourteen m plus eleven m, तो देखो अल्टीमेटली माइनस थ्री एम ही लिखा हुआ है, minus twenty two equals to zero. तो चलिए यहाँ से कॉमन ले लेते हैं, फर्स्ट टू टर्म्स में से सेवन एम कॉमन आ जाएगा, तो सेवन एम कॉमन लेने के बाद यहाँ से बचेगा फर्स्ट टर्म से एम और सेकंड टर्म से कितना बचेगा माइनस टू, ठीक है। अब जो लास्ट के टू टर्म्स है इसमें से हम इलेवन कॉमन ले सकते हैं इजीली, तो ये आ जाएगा इलेवन और m minus two equals to zero. तो यहाँ से देखो एम माइनस टू हम अगेन कॉमन ले लेंगे तो फर्स्ट टर्म से बचेगा सेवन एम, सेकेंड टर्म से बचेगा इलेवन इक्वल्स टू जीरो, ठीक है। तो एम इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, यहाँ से अगर हम इक्वेट कर दे तो m minus two equals to zero, तो m इक्वल्स टू टू आ जाएगा। और सेवन एम प्लस इलेवन को इक्वेट करेंगे तो यहाँ से m की वैल्यू आ जाएगी minus eleven by seven which is not acceptable, ठीक है। तो m तो एक क्वांटिटी है सर्कल्स की और स्ट्रेट लाइंस की, तो वो एक पॉजिटिव इंटीजर ही होना चाहिए। दैट मीन्स हमारा जो m इक्वल्स टू टू है वो आंसर है करेक्ट। तो m, अ, टू हमारे पास सर्कल्स है और टू हमारे पास स्ट्रेट लाइंस है, जिससे हमें टोटल इलेवन इंटरसेक्शन पॉइंट्स मिल रहे हैं, ठीक है। पीएनसी में ऐसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जहां पर वर्ड की रैंक पूछी जाती है अगर उस वर्ड के लेटर्स को डिक्शनरी फॉर्म में लिखा जाए, ठीक है। चलिए देखते हैं। If the letters of the word Umang are arranged as in an English dictionary then find the rank of the word Umang. तो यहाँ पर देखो आपने डिक्शनरी तो देखी ही होगी, तो उसमें सबसे पहले जो वर्ड्स है वो स्टार्ट होते हैं ए के साथ, फिर जैसे ए के साथ फिर बी आएगा, फिर ए के साथ सी आएगा, उसी तरीके से फिर बी पर मूव करते हैं, फिर बी के साथ सी आता है, बी के साथ डी आता है, उस तरीके से हम मूव करते जाते हैं। तो ए से जेड तक हम लेटर वर्ड्स लिखते हैं डिक्शनरी के अंदर। यहाँ पर हमें उमंग के जो लेटर्स हैं उसको डिक्शनरी के फॉर्म में लिखना है। जैसे यहाँ पर ओ वर्ड है ही नहीं, ओ लेटर है ही नहीं, तो हम ओ वाले वर्ड जो होंगे उनको यूज नहीं करेंगे डिक्शनरी में, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है, इनको हम सीक्वेंसिंग में लिखते हैं। सबसे पहले कौन सा वर्ड आएगा, लेटर आएगा ए आएगा, उसके बाद आएगा आपके पास जी, फिर आएगा एम, फिर एन और यू, ठीक है। तो इस तरीके से ही हमारे लेटर्स होते हैं, अल्फाबेट्स होते हैं, ए से अगर जेड तक जाए, ठीक है। सबसे पहले आता है ए, डिक्शनरी में भी सबसे पहले ए आता है। तो हमें जाना है उमंग के पास, ठीक है। तो उमंग से पहले जो ए वर्ड से आने वाले, ए लेटर से आने वाले जो भी वर्ड्स हैं वो तो हम लिख ही सकते हैं ना, उसके बाद ही कहीं आएगा उमंग। तो क्या करते हैं कि ए को हम फिक्स कर लेते हैं कुछ इस तरीके से, और जो बाकी के प्लेसेस हैं, कितने वर्ड लेटर्स हैं और फोर लेटर्स हैं, तो इसको फिक्स कर लिया। सबसे पहला जो लेटर होगा वर्ड के अंदर वो ए ही होगा, बाकी के अरेंज होते रहेंगे अपने आप डिफरेंट डिफरेंट वेज में, ठीक है। तो फोर जो लेटर्स हैं वो कितने वेज में अरेंज हो सकते हैं, फोर फैक्टोरियल में। क्लियर है इतनी बात? तो ए से स्टार्ट होने वाले सबसे पहले ही होंगे, उमंग बाद में ही आएगा कहीं। सिमिलरली अगर हम जी को स्टार्ट करें, ठीक है, जी को फिक्स कर ले और इसके अलावा जो फोर लेटर्स हैं उनको आपस में अरेंज करें तो वो भी सर्टेनली उमंग से पहले ही आ जाएगा, क्योंकि उमंग का फर्स्ट वर्ड ही क्या है, यू, है ना। तो जी से स्टार्ट होने वाले सारे के सारे लेटर्स कितने वेज में हो सकते हैं, फोर वेज में, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट जो लेटर है हमारा एम है, तो एम के भी सिमिलर हो सकते हैं, कितने फोर वेज में हम लिख लेंगे, क्योंकि हमें सबसे पहला जो लेटर है वो यू तक जाना है, यू सबसे लास्ट में है। सिमिलरली जो एन है, एन वाले लेटर्स जिसमें एन, एन वाले वर्ड्स कितने होंगे, ये भी हो जाएंगे फैक्टोरियल फोर के हिसाब से, ठीक है। यहाँ पर कुछ भी आ जाए एन के अलावा ए जी एम यू किसी भी सीक्वेंस में आगे पीछे आता रहे वो उमंग से पहले ही होगा, क्योंकि फर्स्ट लेटर ही हमारा एन है। अब हम बात करते हैं आगे एन की, ठीक है। तो एन अगर हमने फर्स्ट में पुट कर दिया तो जो बाकी प्लेसेस है फोर प्लेसेस आएंगे, ठीक है, तो उन फोर प्लेसेस में ऐसा भी तो हो सकता है यू के अलावा जब हम ए जी एम यू को अरेंज कर रहे होंगे तो उसमें ऐसा भी हो सकता है कि फर्स्ट लेटर जो है, है ना, एम आ जाए इस प्लेस पे, ठीक है, तो यू के बाद एम आ जाएगा, और हो सकता है कि बाद में ए आ जाए, एन आ जाए और जी आ जाए, तो एक ऐसा सीक्वेंस हमें मिल जाएगा जहां पर उमंग आ जाएगा, ठीक है। लेकिन डिक्शनरी में अगर हम बात करें तो यू के बाद डायरेक्टली क्या यूज करते हैं, जो ए है ए को यूज करेंगे, फिर बी को यूज करेंगे, फिर सी को यूज करेंगे, अगर आपने डिक्शनरी देखा है तो। यहाँ पर इसीलिए यू के साथ हम ए यूज करेंगे, ठीक है, तो यू ए को फिक्स कर देंगे अब, ठीक है, तो यू हमारा फिक्स हो गया और ए फिर जी फिर एम फिर यू एन, इस तरीके से हम सीक्वेंसिंग करते जाएंगे। तो अब हमारे टू लेटर्स इस केस में फिक्स हो गए, तो हम थ्री को डिफरेंट डिफरेंट वेज में अरेंज कर सकते हैं। तो यू और ए अगर हमारे फिक्स हो गए हैं तो जी एम एन किसी भी सीक्वेंस में यहाँ पर आए उमंग से पहले ही आएंगे वो सर्टेनली, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर यू ए से स्टार्ट होने वाले कितने लेटर्स कितने वर्ड्स बन सकते हो, बनेंगे फैक्टोरियल थ्री, क्योंकि यहाँ पर जी एम एन कोई भी डिफरेंट डिफरेंट अरेंजमेंट में हम पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट लेटर जो हम यूज करेंगे, यू तो हमें फिक्स करना ही है क्योंकि हम यू पर आ चुके हैं। अब ए के बाद है हमारा जी, ठीक है, तो जी से तो हमारा वर्ड बन नहीं रहा है, यू एम से बन रहा है, तो जी को भी हम अच्छे से यूज कर सकते हैं। वन टू थ्री, तो यू जी को फिक्स करने के बाद थ्री प्लेसेस को हम थ्री फैक्टोरियल में अरेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब यू जी आ गया है, यू जी को यूज कर चुके हैं, अब यू के साथ एम को यूज करना है, ठीक है। डिक्शनरी में ऐसे ही होता है ना, टू टू लेटर्स को हम यूज करते जाते हैं। तो यहाँ पर अगर यू और एम को फिक्स कर दें, ठीक है, तो ये तो हमारा वर्ड ही बन जा रहा है ऐसे, क्योंकि अगर हम थ्री प्लेसेस में अरेंज करेंगे यू एम के अलावा ए जी एन को, तो ऐसा हो सकता है कि यहाँ पर ए आ जाए, फिर एक अरेंजमेंट ऐसा हो सकता है ए एन जी आ जाए, ठीक है, तो हमारा वर्ड ही बन जाएगा, लेकिन हमें ऐसा अभी नहीं करना है। तो यू के बाद हम यू एम को भी फिक्स कर देंगे, ठीक है, और एम को फिक्स करने के बाद हम फिर से स्टार्ट करेंगे तो यू एम ए के साथ आएंगे, ठीक है। लेकिन ए भी हमारा उमंग में है सीक्वेंस में, तो ए को भी फिक्स कर देते हैं, ठीक है, यू एम ए। अब बात करते हैं हम यू एम ए हो गया है, फिर जी है ना, जब भी कोई वर्ड हमें मिल जाए फिर लेफ्ट से स्टार्ट कर दो उसके लिए, ठीक है। तो जी, जी तो हमारा नहीं है, एन है पहले, तो इसीलिए हम अच्छे से जी यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो फोर लेटर्स फिक्स करने के बाद हमें जो एक लेटर है ना चेंज करना है, अरेंजमेंट करना है, वो कौन सा बचा हमारा, एन बचा, ठीक है। That means हम एन यहाँ पर इजीली पुट कर सकते हैं। तो कितने वेज में होगा, फैक्टोरियल वन में एक ही वर्ड बनेगा ऐसा, U M A G N, ठीक है। अब हमारे पास जी के बाद है एन, ठीक है, क्योंकि एम तो हम ऑलरेडी यूज कर चुके, U M A, U M A तक हमारा फिक्स हो गया था, जी हम चेंज करते जा रहे हैं, जी के बाद हम एन यूज करेंगे। तो यहां पर देखो एन ऑलरेडी आ गया है, तो इसको कट कर देंगे, तो यू एम ए एन, ठीक है। और यू एम ए एन के अलावा क्या बचा, फिर जी बचा, तो जो जी है वो भी आ जाएगा यहाँ पर, इसको भी फिक्स कर देंगे। तो लास्ट वर्ड जो बनेगा हमारा उमंग ही बनेगा, ठीक है। इससे पहले वाले वर्ड्स ये सब बन गए हैं, तो यहाँ पर जो उमंग की रैंक बतानी है तो उस है ना, उमंग से पहले वाले इतने वर्ड हैं, अब उमंग की रैंक बनानी है तो वन को और इंक्लूड करना होगा जो उमंग की रैंक है, ठीक है। तो यहां से अगर हम रैंक कैलकुलेट करें तो ये आ जाएगा फोर फैक्टोरियल कितनी बार है, फोर टाइम्स है, तो यहां से आ जाएगा four into four factorial plus three factorial two times है, तो यहां से आ जाएगा टू इंटू थ्री फैक्टोरियल, और वन फैक्टोरियल कितनी बार है, वन टाइम्स है, तो ये आ जाएगा one into one factorial plus जो रैंक है वो वन ऐड कर देंगे इजीली बाद में, ठीक है। तो यहाँ से आपका फोर फैक्टोरियल का वैल्यू, वैल्यू कितना होगा, four into three into two, four three जा ट्वेल्व, टू जा ट्वेंटी फोर, तो ये आ जाएगा आपका ninety six. Similarly three factorial कितना हुआ, थ्री इंटू टू सिक्स, और टू यहाँ पर ऑलरेडी है तो ट्वेल्व, और one into one factorial one, और लास्ट में भी वन है, तो यहाँ से आ जाएगा आपका टू, ठीक है। तो सिक्स टू एट और two ten, one carry, nine one ten eleven, तो ये रैंक जो आपकी आ जाएगी उमंग की वो आ जाएगी वन हंड्रेड टेन। क्लियर है इतनी बात। अब हम अगेन उमंग की रैंक निकालेंगे but using a shortcut method. तो जितना हमें लंबा कैलकुलेशन किया था उससे भी छोटे कैलकुलेशन में हम उमंग की एग्जैक्ट रैंक निकाल सकते हैं, ठीक है। तैयार है सब? तो उमंग को इस बार क्या करना है, हमें सिंपली उमंग लिखना है, ठीक है, यू एम ए N G. थोड़ा सा स्पेस देकर लिखना है, अभी पता चल जाएगा क्यों। और इसके बाद क्या करना है, हर एक वर्ड को रैंक देनी है, ठीक है। किस हिसाब से, जैसे अल्फाबेट में ए से जेड तक को लेकर सबसे पहले ए आता है तो इसको वन रैंक दे दो, ठीक है। ए के बाद आता है बी, बी तो यहाँ पर है नहीं, बट यहाँ पर आगे क्या है, सी भी नहीं है, डी भी नहीं है, ई भी नहीं है, एफ भी नहीं है, जी है, तो वन के बाद इसको देंगे टू, ठीक है। सिर्फ टू देनी है क्योंकि ये इससे नेक्स्ट नंबर है, वो काउंट मत करना कि B C D E F G, तो ये तो कुछ टेन या इलेवन की रैंक पे आएगा, नहीं, सिर्फ वन से बाद में टू, और इसके बाद क्या आएगा, एम आएगा, तो इसको दे दो थ्री और एन को दे दो फोर और यू को दे दो फाइव, ठीक है। ये काम हमने कर लिया, सिर्फ सबसे पहला स्टेप है रैंक दी। अब क्या करना है, यू के, यू को डील करते हैं यू से, तो यहाँ पर जो रैंक है वो है फाइव, ठीक है। अब हमें ये, ये चेक करना है कि फाइव से आगे राइट हैंड साइड में कितने ऐसी वर्ड, ऐसे लेटर्स हैं जिनकी रैंक कम है फाइव से, ठीक है। तो यहाँ पर देखो थ्री वन फोर टू सभी की रैंक जो है फाइव से कम ही है, और कितने लेटर्स हैं one two three four. Simply आपको क्या करना है, वो काउंट करके लिख देना है यू के नीचे, ठीक है। अब एम की रैंक है कितनी, थ्री। अब थ्री से कम वाले रैंक कितने लेटर्स हैं, वन और टू, फोर तो ज्यादा है, दैट मीन्स हमें कम रैंक वाले लेटर्स कितने मिले, टू मिले, तो सिंपली एम के नीचे आपको टू पुट कर देना है, ठीक है। सिर्फ राइट हैंड साइड को मूव करना है, ओके। अब ए की बात करते हैं, ए की रैंक कितनी है, वन, ये तो सबसे पहले है। अब इसके आगे इससे कम वाली रैंक तो कोई होगा ही नहीं क्योंकि सबसे कम इसी की रैंक है, दैट मीन्स जीरो लेटर से आगे, तो इसीलिए हम इसके नीचे लिख देंगे जीरो, ठीक है। अब बात करते हैं एन की, तो एन की रैंक है फोर, फोर से कम रैंक कितनी है राइट हैंड साइड में, टू है, और वन ही लेटर है ऐसा, तो यहाँ पर हम पुट कर देंगे वन। और लास्ट जो लेटर है वो है जी, जी की रैंक है टू, बट उससे आगे तो कोई लेटर है ही नहीं, तो इसीलिए हम बोल देंगे काउंट कितना हुआ, जीरो हुआ, तो यहाँ पर भी पुट कर देंगे जीरो, ठीक है। इतना कर सकते हो। फर्स्ट स्टेप था इनको रैंक देना, सेकंड स्टेप था सिर्फ काउंट करके कि राइट हैंड साइड में कितने कम रैंक वाले लेटर्स है वो कर दिया हमने। अब सिंपली लास्ट स्टेप करना है कि इसमें यहाँ पर लिखना है फैक्टोरियल जीरो, यहाँ पर लिखना है फैक्टोरियल वन, ऐसे इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखते जाना है, फैक्टोरियल टू, फैक्टोरियल थ्री और ये आ जाएगा फैक्टोरियल फोर, ठीक है। अब ये हो गया हमारा थर्ड स्टेप।
अब क्या करना है, ये जो करस्पॉन्डिंग नंबर्स आए हैं इनका क्या करना है, मल्टीप्लिकेशन करना है, ठीक है। और ये जो मल्टीप्लिकेशन करके एक नंबर आएगा वो कौन सा नंबर आएगा, वो आएगा कि उमंग से पहले कितने वर्ड्स होंगे डिक्शनरी में, ठीक है। तो उमंग की रैंक फाइंड आउट करनी है तो हमें प्लस वन भी ऐड करना होगा, ठीक है। तो इसीलिए उमंग की रैंक जो आ जाएगी वो कितनी आएगी, four into factorial four plus two into factorial three, two into factorial zero, ये तो जीरो ही हो जाएगा, plus one into factorial one, यहाँ पर भी जीरो हो जाएगा और ये आ जाएगी प्लस वन रैंक। अगर आपको याद हो तो लास्ट में भी हमने क्या किया था, बिल्कुल यही आया था, four into factorial four, two into factorial three, one into factorial one और लास्ट में रैंक ऑफ द वर्ड है ना, जिसमें हमने वन ऐड किया था, ठीक है। तो बिल्कुल सेम आंसर आ रहा है, बस आपको क्या करना है, ये Shortcut Method है, इसको प्रैक्टिस करना है, मास्टरी करना है, और अगर आपने ये कर लिया तो उसके बाद कोई भी वर्ड हो आप इजीली रैंक निकाल सकते हैं बिना किसी कंफ्यूजन के, बिना किसी एरर के। तो यहाँ से जो रैंक आ जाएगी वो सेम ही आएगी 110, ठीक है। बस आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं सोचना है, सिंपली वो स्टेप्स फॉलो करते जाना है और रैंक इजीली कैलकुलेट करनी है, ठीक है। चलिए एक Example कंसिडर करते हैं जिसमें हमें रैंक ही कैलकुलेट करनी है। If the letters of the word Docomo are arranged as in an English dictionary, find the rank of the word Docomo. तो आप बोलोगे कि अभी तो हमने एक Shortcut Method से करी है रैंक फाइंड आउट, लेकिन वहां पर जो लेटर्स थे वो सब डिस्टिंक्ट थे उमंग में, ठीक है। बट यहाँ पर देखो ओ थ्री टाइम्स है, दैट मीन्स लेटर्स रिपीट भी हो रहे हैं। तो रिपीटिशन के केस में आप क्या करोगे उसको हम सीखने की कोशिश करेंगे और सिर्फ हम यहाँ पर Shortcut Method यूज करेंगे, ठीक है, क्योंकि आपको एग्जाम में अल्टीमेटली फाइनल आंसर ही चाहिए। तो सेम सीक्वेंस है, सेम स्टेप्स है, डोकोमो लिख लो पहले तो, ठीक है। और सबसे पहला लेटर कौन सा आएगा, सबसे पहली रैंक किस लेटर को मिलेगी, फर्स्ट सी को मिलेगा, फिर उसके बाद डी आएगा सेकंड नंबर पे, और फिर आएगा थर्ड नंबर पे एम, और बाद में ओ है, एम के बाद ही आएगा ओ, तो इसको रैंक मिलनी चाहिए फोर। अब क्योंकि तीनों के तीनों ओ ओ ओ ओ है तो इसीलिए हम फोर रैंक सभी को देंगे, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं रखना चाहिए क्योंकि सेम पोजीशन पे आते हैं वो, ठीक है, तो इसीलिए फोर रख देंगे। और अगर कोई आइडेंटिकल लेटर्स होते हैं तो उसको भी हम सेम रैंक दे देते हैं जिसके भी अकॉर्डिंग वो अल्फाबेटिकली अरेंज हो रहा है, ठीक है, उसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब बात करते हैं हम डी की, वही सेम स्टेप, तो हमें देखना है डी में कि इससे छोटी रैंक वाले कितने लेटर्स हैं राइट हैंड साइड में, तो कितने हैं, इससे पहले तो सी ही है, वन रैंक है जिसकी, तो हम लिख देंगे सिंपली वन, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक डिफरेंस है, डिफरेंस ये है कि हमें अब डिनोमिनेटर में वो सब लेटर्स देखने हैं जो राइट हैंड साइड में है और इसको इंक्लूड करते हुए जो सेम रैंक वाले हैं, ठीक है। तो टू रैंक वाला तो कोई और है नहीं, तो इसको हम कंसिडर नहीं करेंगे, बट और कौन से हैं, वो हमारे सेम रैंक वाले हैं, तो कितने लेटर्स है वो ये देखना है। तो वन टू थ्री, तो थ्री लेटर्स है, दैट मीन्स हम थ्री फैक्टोरियल से डिवाइड करेंगे, ठीक है। क्योंकि जब हम आइडेंटिकल आइटम्स को अरेंज करते हैं तो उसमें हमें डिवाइड करना होता है फैक्टोरियल उतने ही नंबर से जितने टाइम्स वो आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट अपीयर हो रहा है, तो इसीलिए यहाँ पर थ्री टाइम्स ओ अपीयर हो रहा है राइट हैंड साइड में, तो इसीलिए हम थ्री फैक्टोरियल से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। और क्लियर होगा ये कैसे करते हैं। अब यहाँ पर जो रैंक फोर है उससे छोटे वाले हमें देखने हैं, ठीक है, ध्यान रखना छोटे वाले, तो इसीलिए हम वन और थ्री को कंसिडर करेंगे। तो टू लेटर से ऐसे सिंपली टू लिख दो, और डिनोमिनेटर में क्या करना है, ओ को इंक्लूड करते हुए, ओ की रैंक को इंक्लूड करते हुए हमें देखना है कितने लेटर्स हमारे रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। तो ओ की रैंक है फोर, तो फोर के रिपीटेशन तो थ्री टाइम्स है, तो इसीलिए थ्री फैक्टोरियल से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। अब सी की रैंक है वन, तो वन से छोटी तो कोई भी रैंक नहीं है, दैट मीन्स यहाँ पर आ जाएगा जीरो। यहाँ पर जो ओ है इसकी रैंक अगेन क्या है, फोर है, तो राइट हैंड साइड में हमें चेक करना है इससे कम रैंक वाले कितने लेटर्स हैं, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सिर्फ एक ही लेटर है, वो है थ्री रैंक वाला, ठीक है। अब हमें चेक करना है कि कितने आइडेंटिकल लेटर्स हैं, तो उससे हमें डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पर देखो अब लेफ्ट में क्या हुआ है उसको भूल जाओ, राइट हैंड साइड में सिर्फ मूव करते जाना है। तो फोर की रैंक को इंक्लूड करते हुए, क्योंकि ओ के नीचे लिख रहे हैं, तो ओ को इंक्लूड करते हुए कितनी रिपीटेड है ये देखना है। तो यहाँ पर देखो एक रैंक यहाँ पर है सेम और एक यहाँ पर है, तो इसीलिए हम टू फैक्टोरियल से डिवाइड कर देंगे। क्लियर है इतनी बात। अब थ्री रैंक के नीचे राइट हैंड साइड में जाएंगे तो यहाँ पर कोई भी छोटी रैंक नहीं है, दैट मीन्स जीरो पुट कर देंगे, और ओ के आगे कोई भी लेटर नहीं है, दैट मीन्स यहाँ पर भी जीरो पुट कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ से आ जाएगा आपका मल्टीप्लिकेशन में जीरो फैक्टोरियल, यहाँ पर वन फैक्टोरियल, यहाँ पर टू फैक्टोरियल, यहाँ पर थ्री फैक्टोरियल, यहाँ पर फोर फैक्टोरियल और यहाँ पर फाइव फैक्टोरियल। तो जीरो फैक्टोरियल से स्टार्ट करना है लास्ट में और बढ़ते जाना है जितने भी लेटर्स हैं, कोई घबराने वाली बात नहीं है। और इनको करस्पॉन्डिंग नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है और लास्ट में प्लस वन कर देना है, क्योंकि हमें रैंक फाइंड आउट करनी है डोकोमो की, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर रैंक देख लेते हैं कितनी आ जाएगी।
तो वन अपॉन फैक्टोरियल थ्री की मल्टीप्लाई होगी फैक्टोरियल फाइव के साथ, plus two upon factorial three की मल्टीप्लाई होगी फैक्टोरियल फोर के साथ, ठीक है। और यहाँ पर तो जीरो ही हो जाएगा। यहाँ पर कितना आएगा, वन अपॉन टू फैक्टोरियल की मल्टीप्लाई होगी टू फैक्टोरियल के साथ। इसमें मैं ब्रैकेट लगा देता हूँ ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। और यहाँ पर तो सब कुछ जीरो ही हो जाना है और लास्ट में वन ऐड कर देंगे, ठीक है। चलिए यहाँ से सोल्व कर लेते हैं। ऊपर है फैक्टोरियल फाइव, नीचे है फैक्टोरियल थ्री, तो फैक्टोरियल फाइव को हम लिख सकते हैं फाइव इंटू फोर और फैक्टोरियल थ्री, तो वहां से कैंसिल हो जाएगा फैक्टोरियल थ्री। तो इस टर्म को सोल्व करके आएगा five into four, that means twenty. और यहाँ से ऊपर है फैक्टोरियल फोर, नीचे फैक्टोरियल थ्री, तो फैक्टोरियल फोर को हम एक बार एक्सपेंड करेंगे फोर इंटू फैक्टोरियल थ्री, तो फोर फैक्टोरियल थ्री कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से फोर मिलेगा और टू, तो फोर टू जा एट, और यहाँ पर factorial two factorial two cancel, तो यहाँ से आएगा वन, ठीक है। और लास्ट में भी कितना है, वन है, ठीक है। इनको आप ऐड करेंगे एट वन नाइन और वन टेन और लास्ट में ये है ट्वेंटी, तो यहाँ से आ जाएगा आंसर आपका, रैंक आ जाएगी डोकोमो की थर्टी। कितना इजी है, आपको सिर्फ कुछ वर्ड्स पे कुछ है ना क्वेश्चंस पे प्रैक्टिस करना है और उसके बाद आप विद इन अ मिनट इसको सोल्व करके आंसर अपना निकाल सकते हैं। जब भी आपके एग्जाम में ये रैंक का क्वेश्चन आएगा तो आप बहुत इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है कि इस वर्ड से पहले कितने वर्ड्स अपीयर होंगे, ठीक है। तो उस वर्ड की रैंक नहीं पूछी जा रही है, बट उससे पहले कितने वर्ड्स अपीयर हो रहे हैं उस केस में हम क्या करेंगे, वन को ऐड नहीं करेंगे, क्योंकि वन से क्या होता है उस वर्ड की रैंक मिलती है, ठीक है, कि वो फिफ्थ पे है, सिक्स्थ पे है। तो अगर हम वन को ऐड ना करें तो हमें ये पता चल जाएगा कितने वर्ड्स उससे पहले अपीयर हो रहे हैं, ठीक है। तो आपको प्रैक्टिस करनी है बहुत अच्छे से और सारे के सारे क्वेश्चंस धड़ाधड़ सोल्व कर देने हैं, ठीक है। बच्चों आज हमने ज्योमेट्रिकल प्रॉब्लम्स और वर्ड की रैंक कैलकुलेट करना सीखा। मुझे उम्मीद है आपको सारे कंसेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम और भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स कवर करेंगे। तब तक LearnoHub पे बने रहिए, क्योंकि LearnoHub पे सभी कंटेंट फ्री है पर बेस्ट है।